प्रश्न एक, किस देश ने 1960 की सिंधु जल संधि में संशोधन के लिए पाकिस्तान को नोटिस जारी किया? A USA, B Bharat, C रूस, डी चीन। सही जवाब भारत।
भारत ने 1960 की सिंधु जल संधि आईडब्ल्यूटी के कार्यान्वयन पर इस्लामाबाद की अनियमितता के बाद संशोधन के लिए पाकिस्तान को नोटिस जारी किया है। सिंधु जल के लिए संबंधित आयुक्तों के माध्यम से नोटिस भेजा गया था। भारत और पाकिस्तान ने 9 साल की बातचीत के बाद 1960 में संधि पर हस्ताक्षर किए, जिसमें विश्व बैंक संधि का हस्ताक्षर करता था।
प्रश्न दो, किस शहर ने शंघाई सहयोग संगठन एससीओ फिल्म महोत्सव 2023 की मेजबानी की? A Gandhinagar, B Mumbai, C Mysore, D Kochi. सही जवाब मुंबई।
शंघाई सहयोग संगठन एससीओ फिल्म महोत्सव मुंबई में एक भव्य उद्घाटन समारोह के साथ शुरू हुआ। केंद्रीय सूचना और प्रसारण और युवा मामले और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर और राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने एससीओ फिल्म महोत्सव का उद्घाटन किया। एससीओ फिल्म महोत्सव का आयोजन एससीओ में भारत की अध्यक्षता को चिन्हित करने और एससीओ क्षेत्र की फिल्मों की विविधता दिखाने के लिए किया गया।
प्रश्न तीन, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने कितने साल से पुराने सभी सरकारी वाहनों को कबाड़ करने की घोषणा की? ए दस, बी पंद्रह, सी बीस, डी पच्चीस। सही जवाब पंद्रह।
केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने 1 अप्रैल से घोषणा की, 15 साल से अधिक पुराने सभी सरकारी वाहनों को स्क्रैप कर दिया जाएगा। इसके हिस्से के रूप में केंद्र और राज्य सरकारों, परिवहन निगमों और सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के स्वामित्व वाले 9 लाख से अधिक वाहन और वैकल्पिक ईंधन वाले नए वाहन उनकी जगह लेंगे।
प्रश्न चार, निधि आपके निकट किस संस्था का आउटरीच कार्यक्रम है? A RBI, B IRDAI, C EPFO, D SEBI. सही जवाब ईपीएफओ।
कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ ने निधि आपके निकट कार्यक्रम के माध्यम से सभी जिलों में बड़े पैमाने पर आउटरीच कार्यक्रम शुरू किया। इस कार्यक्रम का उद्देश्य हर महीने की 27 तारीख को सभी जिलों तक पहुंचना और संगठन और उसके हितधारकों के बीच संबंधों को मजबूत करना है।
प्रश्न पाँच, किस एयरलाइन ने इन फ्लाइट घटनाओं की रियल टाइम रिपोर्टिंग के लिए एक नया सॉफ्टवेयर पेश किया? A IndiGo, B Air India, C SpiceJet, D Vistara.
सही जवाब एयर इंडिया।
टाटा समूह के स्वामित्व वाली एयर इंडिया ने कहा कि वह यूके मुख्यालय वाली आइडियाजन के उद्यम क्लाउड सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन कोरूस्म का उपयोग करेगी। सुरक्षा डेटा सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन सुरक्षा प्रबंधन प्रणाली को बढ़ाने में मदद करेगा और इन फ्लाइट घटनाओं की रियल टाइम रिपोर्टिंग की सुविधा प्रदान करेगा।
प्रश्न छह, कौन सा शहर पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 का मेजबान है? ए नई Delhi, B Durban, C Beijing, D Moscow. सही जवाब डरबन।
पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन इस साल अगस्त के अंत में दक्षिण अफ्रीका के डरबन में होगा। इरिट्रिया में रूसी विदेश मंत्री सगे द्वारा घोषणा की गई थी। 2013 में पांचवां वार्षिक ब्रिक्स शिखर सम्मेलन डरबन, दक्षिण अफ्रीका में आयोजित किया गया था। ब्रिक्स का गठन 2006 में हुआ था। अप्रैल 2011 में पहली बार दक्षिण अफ्रीका ने तीसरे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भाग लिया।
प्रश्न सात, 2023 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए आईसीसी द्वारा नामित मैच अधिकारियों में कितने भारतीय हैं? ए एक, बी तीन, सी पाँच, डी सात। सही जवाब तीन।
अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ने आगामी आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए मैच अधिकारियों के सभी तेरह सदस्यीय महिला पैनल की घोषणा की। 2023 महिला टी बीस विश्व कप अगले महीने दक्षिण अफ्रीका में होने वाला है। जीएस लक्ष्मी, वृंदा राठी और जननी नारायणन की भारतीय तिकड़ी समूह में शामिल है।
प्रश्न आठ, किस कंपनी ने यूरोप के ई की बाईस दशमलव शून्य छह मानक को पूरा करने वाला पहला made in India helmet launch किया है? A Vega, B Steelbird, C Stud, D Royal Enfield. सही जवाब स्टीलबर्ड।
स्टीलबर्ड ने पहली बार इस 22.06 यूरोपीय प्रमाणन को पूरा करने के लिए इग्नाइट आईजीएन सात नाम से एक नया हेलमेट लॉन्च किया है। ये ट्रिपल होमोलोगेशन प्राप्त करने वाला भारत का पहला हेलमेट भी है क्योंकि यह अमेरिकी बाजार के लिए डॉट एफ एम वी एस एस नौ दो सौ अठारह और भारत के बीस सुरक्षा मानकों के अनुरूप है।
प्रश्न नौ, अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस की थीम क्या है? ए चौबीस जनवरी, बी सत्ताईस जनवरी, सी तीस जनवरी, डी दो फरवरी। सही जवाब सत्ताईस जनवरी।
27 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय समुदाय अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस मनाने के लिए एक साथ आता है।
इस वर्ष की थीम होम एंड बिलोंगिंग है, जो होलोकॉस्ट पीड़ितों और बचे लोगों की मानवता पर प्रकाश डालती है। इस दिन को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 1945 में ऑशविट्ज़ बिरकेनौ नाजी एकाग्रता और विनाश शिविर की मुक्ति के लिए चुना गया था।
प्रश्न दस। आरबीआई के हालिया अध्ययन के अनुसार किस राज्य को केंद्र से सबसे अधिक जीएसटी मुआवजा प्राप्त हुआ? A Tamil Nadu, B Karnataka, C Maharashtra, D Gujarat. सही जवाब महाराष्ट्र।
भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के एक अध्ययन के अनुसार जुलाई 2017 से जून 2022 तक पाँच साल की संक्रमण अवधि के दौरान महाराष्ट्र, कर्नाटक और गुजरात को शीर्ष जीएसटी मुआवजा प्राप्त हुआ। तमिलनाडु चौथा सबसे अधिक मुआवजा प्राप्त करने वाला राज्य था, जिसके बाद पंजाब का स्थान है। अध्ययन में कहा गया है कि कम से कम 10 राज्य अनुमानित 14 प्रतिशत जीएसटी वृद्धि से कम हो सकते हैं। पुडुचेरी, पंजाब, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, गोवा और उत्तराखंड मुआवजा व्यवस्था के अंत से सबसे अधिक प्रभावित होने की संभावना है।